हेलो दोस्तों, आप सभी का All About Socius में स्वागत है। और ये UGC Paper-1 का यूनिट 4, ये आप सभी को पता है, ये टॉपिक है Sampreshan अर्थात communication. तो ऑलरेडी हम लोगों में ये डिस्कशन हुआ था कि कुछ ऐसे टॉपिक जो हैं पेपर फर्स्ट के, उस पर हम लोग डिस्कस करेंगे, लेक्चर्स मैं तैयार करूँगी। तो आज ये पहला टॉपिक जो है वो communication है, अर्थात Sampreshan इसे हिंदी में कहते हैं। आखिर में Sampreshan होता क्या है, तो इसको बहुत ही अगर सिंपल तरीके से हम समझने की कोशिश करें तो यहाँ पे हम लोग एक इमेज देख रहे हैं। इस इमेज में आप लोग देख सकते हैं दो व्यक्ति हैं, दोनों आपस में जो भी अपनी बातचीत है, मैसेजेस हैं, उनको एक्सचेंज कर रहे हैं, उसी को हम communication कहते हैं। तो ये कई तरीके से हो सकता है। ऐसा हो सकता है कि हम बातचीत करके भी और मैसेजेस जो है एक्सचेंज करते हैं एक दूसरे से, या ये भी हो सकता है कि हम भाव भंगिमा से, जैसे कि अगर हम अपने होठों पे जब उंगली अगर ऐसे लगाते हैं तो इसका अर्थ ये होता है कि शांत रहना है, या फिर भावें यदि चढ़ाते हैं तो ऐसे लगता है कि चिड़चिड़ाहट सी हो रही है। तो ये भी communication का एक ज़रिया होता है। यहाँ पे आप लोगों को इसके कुछ मुख्य तत्व होते हैं वो समझना ज़रूरी है। एक होता है सेंडर। तो जैसे कि हम communication के लिए या Sampreshan के लिए दो लोगों का होना ज़रूरी है, तभी communication हो सकता है। तो एक व्यक्ति जो होता है वो मैसेजेस दूसरे को पास करता है, या अगर हम ये एक सिंपल तरीके से सोच लें तो दो लोगों के बीच जो बातचीत होती है उसी को हम Sampreshan कहते हैं। तो यहाँ पे एक व्यक्ति जो है वो सेंडर होता है, अर्थात मैसेजेस को भेजने वाला होता है। यहाँ पे दूसरा जो व्यक्ति है वो रिसीवर होता है, उसको रिसीव करता है। तो जब ये कुछ कहता है तो उसकी रिस्पॉन्स में ये इसे कुछ फीडबैक देता है। जैसे कि अगर इन्होंने इनसे कहा कि क्या आप कैसे हैं या क्या आपने खाना खाया, तो ये उसका फीडबैक देंगे कि हाँ मैं ठीक हूँ और हाँ मैंने खाना खा लिया है या नहीं खाया है। तो ये एक व्यक्ति मैसेज पास करता है और दूसरा जो है उसके रिस्पॉन्स में फीडबैक देता है, और इसी प्रोसेस को जो है ये communication कहते हैं। अब हम लोग इसको समझेंगे कि आखिर में Sampreshan क्या होता है। तो जो बुकिश एक नॉलेज है, ये बोलें किताबी फॉर्म में कैसे हम बोलते हैं, तो इसका हम लोग परिभाषा देख लेंगे कि Sampreshan क्या होता है। इससे पहले मैं ये आप लोगों को बता दूं कि जो Sampreshan है वो आप लोग देख सकते हैं, इसका इंग्लिश जो Meaning निकलता है वो है communication, और ये communication जो है वो लैटिन के कम्युनिस्ट से बना है, कम्युनिस्ट से बना है। तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा। और कम्युनिस्ट का अर्थ होता है एक इन जनरल या सामान्य। तो इस तरीके से हम एक कहें कि दो लोगों के बीच में या बहुत लोगों के बीच में एक नॉर्मल जो बातचीत होती है या इंफॉर्मेशन जो होते हैं, मैसेजेस जो होते हैं, उनका एक्सचेंज होता है, उसी को हम communication या फिर Sampreshan कहते हैं। Sampreshan लोगों तथा पर्यावरण के साथ अंतःक्रिया की एक प्रक्रिया है। जब हम अन्य लोगों से बातचीत करते हैं तो क्या करते हैं, सूचनाओं का, अपनी जो विचार हैं, हमारे थॉट्स हैं, अभिवृत्तियां हैं, इनको संप्रेषित करने के लिए भाषा का प्रयोग करते हैं, क्योंकि बिना भाषा के हम बातचीत नहीं कर पाते हैं। जब आपको पता चलता है कि आपका मित्र बीमार है, तब आप उसके स्वास्थ्य के बारे में पूछते हैं और उसके कुशल क्षेम के प्रति अपनी चिंता दिखाते हैं। उसी तरह जब आप किसी दुकान पर कमीज़ खरीदने जाते हैं, वहाँ का दुकानदार जो होता है वो अपने विचार प्रस्तुत करता है कि कौन सा रंग आप पर सबसे अच्छा लगेगा। तो ये यही communication का एक तरीका होता है कि लोग अपनी भावनाओं को, अपने विचारों को दूसरे से शेयर करते हैं। इस प्रकार Sampreshan लोगों के मध्य होने वाली ऐसी व्यक्तिगत प्रक्रिया है जिससे हमारे व्यवहार में बदलाव आता है। साथ ही साथ Sampreshan के माध्यमों से हम अपने विचारों, भावनाओं को व्यक्त करते हैं। तो ये तो हो गया Sampreshan का Meaning. अब हम लोग ये देखेंगे कि आखिर में Sampreshan का प्रकार क्या है, types of communication क्या होता है। तो बहुत ही सिंपल तरीके से अगर हम देखें तो types of communication में एक वर्बल होता है या जिसे हम मौखिक कहते हैं, और दूसरा जो होता है वो नॉन वर्बल होता है जिसे हम अमौखिक कहते हैं। अर्थात मौखिक का मतलब ही होता है जिसे हम मुंह से बोल के, जिसमें शब्दों का यूज होता है, प्रयोग होता है, वह मौखिक होता है। जहाँ पे हम मुंह से नहीं बोल रहे हैं, अपने भाव भंगिमा से जो है हम इंफॉर्मेशन एक दूसरे को पास कर रहे हैं, उसको अमौखिक कहते हैं। अब मौ वर्बल में जो होता है ये मौखिक शारीरिक रूप से हो सकता है, जैसे कि अभी हम लोग जो एक कन्वर्सेशन कर रहे हैं, लेक्चर में मैं इधर से बोल रही हूँ और आप लोग जब ये लेक्चर सुनेंगे तो ये एक मौखिक communication बोला जाएगा। वहीं पे लिखित होता है, जैसे कि हम लोग जितने सरकारी या फिर गैर सरकारी जो यूनिट्स होते हैं उनमें हम देखेंगे कि जो भी एक प्रोसेस होता है, चाहे वो किसी के लिए लेटर लिखना है, चाहे आप छुट्टी के लिए कोई एप्लीकेशन दे रहे हैं या फिर कोई आवेदन डाल रहे हैं, तो उसके लिए लिखित ही communication होता है। वहीं पे नॉन वर्बल में जो है वो हम शारीरिक रूप से, जैसे कि हम अपने उंगली को होंठ पे रख के या फिर भौहों को चढ़ा के या फिर अलग-अलग तरीके से हम एक्सप्रेशंस दे के और मैसेजेस को पास करते हैं। वहीं पे कुछ सिंबल्स और प्रतीक होते हैं, चिन्ह होते हैं। तो जैसे कि आप लोगों को अगर आ, हम ये कहें कि जो ट्रैफिक सिग्नल होता है वहाँ पे जब रेड कलर जलता है तो आप लोगों को पता चल जाता है कि रेड सिग्नल है, मीन्स हमें रुक जाना चाहिए। तो वहाँ पे कोई बोल नहीं रहा है आपको, लेकिन आपको ये पता चल जाता है। तो ये भी एक टाइप्स ऑफ communication में आता है। अब हम लोग इनको डिटेल में देख लेंगे। मौखिक संचार और अमौखिक संचार दो रूप से मेनली बांट दिया जाता है। अब मौखिक संचार क्या होता है या मौखिक Sampreshan क्या होता है ये देखते हैं। जब दो या दो से अधिक लोगों के बीच शब्दों का प्रयोग बातचीत के लिए किया जाए तब उसे मौखिक Sampreshan कहते हैं। तो जब ये मान सकते हैं कि ग्रुप में जो भी बातचीत होती है ये मौखिक Sampreshan के अंतर्गत आता है। यह लिखित व मौखिक दोनों रूप में हो सकता है। मौखिक Sampreshan हमें लोगों के बीच तर्कपूर्ण बातचीत के साथ साथ जानकारी तथा दिशा भी प्रदान करता है। यह हमारे जीवन की मूलभूत जरूरत है। शोधकर्ताओं ने यह पाया है कि लोग सामान्यतः एक दिन में जो है वो 10 से 11 घंटे मौखिक Sampreshan में लगाते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कि हमारे जो लाइफ स्टाइल का मैक्सिमम टाइम जो है वो मौखिक Sampreshan में जाता है, जिसमें हम पढ़ते हैं, पढ़ना, बोलना, लिखना तथा सुनना आता है। मौखिक Sampreshan के कुछ सामान्य रूप बातचीत होते हैं या भाषण हो सकता है, पत्र हो सकता है, समाचार पत्र हो सकता है, पत्रिकाएं हो सकती हैं या फिर फ़ोन पर होने वाली बातचीत होती है। तो बहुत ही एकदम सिंपल कॉन्सेप्ट है मौखिक Sampreshan का कि जिसमें हम मुख से बोलते हैं या फिर जो हमारा लिखित फॉर्म में शब्दों का यूज होता है, शब्दों का प्रयोग हम करते हैं, चाहे वो बोल के करें चाहे लिख के करें, उसको हम मौखिक Sampreshan करते हैं, सॉरी कहते हैं। अच्छा, इसकी कुछ विशेषताएं भी होती हैं। तो मौखिक Sampreshan की आखिर में क्या विशेषताएं होती हैं उसको हम लोग थोड़ा सा जस्ट ऐसे समझ लेंगे कि जब दो लोग बातचीत करते हैं तो ये बहुत ही स्वाभाविक तरीके से बातचीत की जाती है। जो जिस क्षेत्र से बिलोंग करता है क्षेत्रीय भाषा में बातचीत होती है, जैसे कि भोजपुरी में बात होती है, अवधी में बात होती है, या फिर राजस्थानी, गुजराती, जिस तरीके से लोग मिलते हैं अपने ग्रुप में उसी तरीके से वो बातचीत करते हैं।
सामने वाला कैसे सुनना पसंद करेगा, बहुत ही सिंपल तरीके से हम उसको समझाने के लिए अपनी बातों को बताते हैं। ये भी इसकी विशेषता एक हो जाती है। इसमें आमने सामने हम बातचीत करते हैं, तो इसमें क्या होता है कि चूँकि हम जब आमने सामने बातचीत करते हैं तो इसमें जो टाइम है उसका काफ़ी बचत होता है, क्योंकि अगर हम पत्र लेखन की बात करें तो जब हम एक पत्र लिखते हैं और जब तक वो दूसरे पक्ष को पहुंचता है तब तक में एक समय लगता है, जबकि हम जब आमने सामने बात करते हैं मौखिक Sampreshan में तो इसमें क्या होता है कि हमारा आ, समय की भी बचत होती है। अच्छा, एक सबसे बड़ी बात जो होती है कि जो मौखिक Sampreshan होता है उसमें हम ये देखेंगे कि जो हम आमने सामने बातचीत करके करते हैं तो इसमें क्या होता है कि जो गोपनीयता होती है वो बनी हुई होती है, क्योंकि उसमें सिर्फ हम सभी जितने लोग वहाँ पे उपस्थित होते हैं सिर्फ वही उस इंफॉर्मेशन को जानते हैं, बाकी दूसरा कोई उससे अनभिज्ञ होता है। ये जो होता है एक मौखिक Sampreshan जो होता है वो हाव भाव के साथ होता है। अर्थात हम जब बात करते हैं तो आप लोग देखेंगे कि हमारे चेहरे के एक्सप्रेशन चेंज होते हैं, हमारे हाथ बात करने के तरीके से मूव होते हैं, तो अलग-अलग तरीके की हमारी भाव भंगिमा भी साथ में बनती है। आपातकालीन कोई परिस्थिति होती है तो उसमें काफ़ी ज़्यादा ये लाभदायी होती है या ये कहें कि उपयोगी होती है, क्योंकि हम जब अगर मौखिक Sampreshan करेंगे, सपोज अगर कोई अचानक प्रॉब्लम आती है या कहीं एक्सीडेंट हो गया है या कुछ इस तरीके की सिचुएशन आती है, तो वहाँ पे हम मुंह से बोल के तुरंत अपनी बात को बता सकते हैं, ना कि लिखित फॉर्म में। यहाँ पे एक और अच्छी चीज़ इसकी होती है कि हम एक साथ कई लोगों से बातचीत कर लेते हैं या एक साथ कई लोगों से Sampreshan होता है। और इसकी सबसे अच्छी जो बात ये निकल के आती है कि इसमें रिस्पॉन्स जो है, फीडबैक जो है, जैसे कि हम लोगों ने इस इमेज में देखा कि जब ये मैसेज पास किया पर्सन तो दूसरे ने उसके रिस्पॉन्स में फीडबैक भी दिया, तो ये मौखिक Sampreshan की सबसे बड़ी जो खासियत होती है वो देखने को मिलती है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसमें आखिर में क्या-क्या तत्व होते हैं या ये बोलें कि क्या-क्या हमको ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि एक सोर्स है, अर्थात एक ऐसा पर्सन जो कि मैसेज को पास करना है, इसको इसको एक मीडियम चाहिए। तो ये आप लोग देख सकते हैं कि जब हम बात करते हैं तो एक मीडियम के थ्रू ही बात करते हैं। मैसेज को एक रिसीवर चाहिए जो कि उसको ग्रहण कर सके, तो वो रिसीव करता है। यहाँ पे आप लोगों को सोर्स दिखा, चैनल दिखा, मैसेज दिखा, रिसीवर दिखा और लास्टली ये अपना फीडबैक भी इन्हें देते हैं। तो ये कुछ तत्व होते हैं जो कि एक communication में देखने को मिलता है, या ये कहें कि मौखिक communication जो होता है, Sampreshan होता है, उसमें देखने को मिलता है। अमौखिक Sampreshan क्या होता है, यहाँ पे ये हम लोग समझ लेते हैं। यहाँ पे आप लोगों को मैंने एक इमेज मेंशन किया है जिससे क्लियर हो गया होगा कि मुंह से कुछ नहीं बोलना है, यही अमौखिक Sampreshan होता है। यहाँ ध्यान देना बहुत आवश्यक है कि अमौखिक Sampreshan या हाव भाव पूरे Sampreshan का सत्तर प्रतिशत भाग होता है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि जो भी हम communication करते हैं, एक दूसरे से बातचीत करते हैं या अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं, उसमें सत्तर प्रतिशत जो होता है वो अमौखिक Sampreshan ही होता है। जैसे कि आप लोग ये देखेंगे कि अगर किसी को हम लोग ग्रुप में बातचीत कर रहे हैं और किसी को हम ये चाह रहे हैं कि सामने वाले से वो बात नहीं शेयर करो और किसी ने अचानक बात कुछ खोल दी सीक्रेट, तो वो उसकी उंगली दबा देगा या उसका हाथ दबा देगा। तो जस्ट कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वहाँ बोलना भी नहीं है कि तुम ये बात नहीं बताओ, लेकिन जस्ट उंगली दबा दिया या हाथ दबा दिया तो जो पर्सन है उसको समझ में आ जाता है कि हमें ये बात नहीं बोलनी है और टॉपिक वो चेंज कर देता है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि सत्तर प्रतिशत भाग जो होता है वो हाव भाव से ही कम्युनिकेट होते हैं, Sampreshan किया जाता है, जबकि शब्द जो होता है ये केवल दस प्रतिशत यूज किया जाता है। इसलिए मानवीय Sampreshan के लिए अमौखिक Sampreshan जो होता है वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। शारीरिक चेष्टाएं, चेहरे के हाव भाव, शारीरिक मुद्राएं, नेत्र संपर्क, आसन, शारीरिक उन्मुखता, दूरियां आदि के कुछ अमौखिक Sampreshan के रूप हैं। अमौखिक Sampreshan निम्नलिखित तरीके से हमारी मदद करता है, तो इसको हम लोग ये देख लेते हैं। मौखिक Sampreshan के तत्वों से हटकर प्रभाव बनाना, तो जो हम एक बातचीत करके और कम्युनिकेट करते हैं उससे अलग हम जो एक एक्सप्रेशन से हम देखते हैं, जैसे कि हम बहुत दिनों बाद किसी ऐसे मित्र से मिल रहे हैं जिसका बहुत ज़्यादा एक ये कहें कि बचपन के दोस्त रहते हैं और मान लेते हैं कि तीस पैंतीस साल बाद वो अचानक मिल जाते हैं, तो वहाँ कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, या ये कहें कि मुंह से कुछ शब्द भी नहीं निकलेंगे, बल्कि ऑटोमेटिक जो है वो आंखों से आंसू छलक आते हैं। तो ये जो होता है हमारे हाव भाव को दर्शाता है।
जो कहा गया उसे दृढ़तर करना, ये हमारे एक्सप्रेशन से होता है। जैसे कि हम अगर बोल रहे हैं कि ये काम नहीं करना है, उसको हम अगर इम्फैटिकली बोलते हैं, जोर लगा के बोलते हैं नहीं ये काम नहीं करना है, तो ये समझ में आ जाता है कि बिल्कुल नहीं करना है। इसका मतलब यही हो गया कि नहीं करना है। या हमें अगर नॉर्मली बोलना है कि तुमको बाज़ार अभी नहीं जाना है, या इसी को हम ऐसे बोल रहे हैं कि तुमको बाज़ार अभी नहीं जाना है, तो समझ में आ जाता है कि इसको हम इम्फैटिकली बोल रहे हैं कि नहीं ये काम बिल्कुल भी नहीं करना है। हमारी भावनाओं तथा अंतर्वैयक्तिक मनोवृत्ति को प्रकट करना, शक्ति, स्नेह, सम्मान, प्रभुता को प्रकट करने में सहायक होता है। दूसरे के साथ होने वाली बातचीत को व्यवस्थित व नियंत्रित करता है। जैसे कि अभी मैंने आप लोगों को बताया कि अगर है कि ग्रुप में कोई बात डिस्क्लोज नहीं करनी है, बतानी नहीं है, तो अगर कोई व्यक्ति उस बात को बता रहा है और जस्ट हाथ दबा दिया गया तो समझ में आ जाएगा कि अच्छा ये हमें बात नहीं करनी है। आत्म प्रस्तुतिकरण में सहायक होता है। तो हम अपने बातों को कितना इफेक्टिवली बता सकते हैं, ये हमारी जो बॉडी लैंग्वेज होता है, हमारी शरीर की जो किस तरीके से मूवमेंट हो रहा है, हाथ का, चेहरे का एक्सप्रेशन जो होता है, या फिर कितनी जोर लगा के हम किसी बात को अपने मनवा रहे हैं, बोल रहे हैं, कितनी इफ़ेक्टिवली बोल रहे हैं उन बातों को, तो ये आत्म प्रस्तुतिकरण में भी सहायक होता है। अमौखिक Sampreshan के विभिन्न मार्ग हैं। यहाँ यह ध्यान रखना जरूरी है कि अमौखिक Sampreshan पर संस्कृति का प्रभाव होता है, क्योंकि हमारी जैसी संस्कृति होती है वैसे ही हमारा Sampreshan होता है। कि अगर घर में कोई बड़ा बुजुर्ग आ जाता है तो हम जाके और उनका पैर छूते हैं, चरण स्पर्श करते हैं, तो ये हमारी संस्कृति का ही प्रभाव होता है कि ये अमौखिक Sampreshan की कैटेगरी में इस तरीके के जो क्रियाकलाप होते हैं वो आते हैं। इसलिए उसे संस्कृति से जोड़कर समझना जरूरी है। हाव भाव शारीरिक गतिविधियों से तथा नेत्र संपर्क आँख की गतिविधियों से संबंधित है। यहाँ पे हम लोग एक फैक्ट समझेंगे कि आँखों से संपर्क के अपने कुछ मीनिंग्स निकलते हैं, वैसे ही हम कैसे खड़े हैं उसका कुछ मीनिंग्स निकलता है, चेहरे का हाव भाव जो होता है उसका कुछ मीनिंग्स निकलता है। जैसे कि आँखों का सीधा संपर्क यदि है, हम आँखों से आँखों को मिला के अगर हम बात करते हैं, आई टू आई कांटेक्ट में हम अगर communication कर रहे हैं, तो ये हमारे विश्वास को प्रकट करता है कि हाँ हम सच बोल रहे हैं। जैसे कि आप लोग देखेंगे कि अगर कोई बच्चा ही है और वो नहीं कर किसी बात को पूछ रहे हैं, नहीं बता रहा है, तो हम लोग ऐसा बोलते हैं कि मेरी आंखों में देख के बोलो कि क्या तुम सच बोल रहे हो, तो ये एक विश्वास को प्रकट करता है। नीचे की ओर देखना जो होता है वो आदर, सम्मान, ध्यान से सुनना या फिर दोष भावना को दर्शाता है। जैसे कि हम बहुत सिंपल तरीके से बोलते हैं कि आ, ऐसा हम मैंने कुछ कर दिया है कि मैं उनसे नज़रें मिला के बात नहीं कर पा रहा हूँ, तो ये एक Meaning निकलता है। एक भाव को ऊपर की ओर करना संदेह का परिचायक होता है। जैसे कि अगर कोई बात कर रहा है, कोई हमसे कोई बात कर रहा है और हमें अगर डाउट हो रहा है, तो ऐसे भौहें एक जो एक भौं होती है वो ऊपर को उठा के ऐसे डाउटफुली उसकी बात को सुनते हैं। दोनों भौहों को ऊपर करना अर्थात आदर की भावना को व्यक्त करना होता है। सीधे खड़ा होना किंतु कठोर नहीं और आगे की तरफ हल्का झुकाव हो तो वह स्वागत करने वाले तथा दोस्ताना रिश्ते को झलकाता है। चेहरे के हाव भाव की बात करें तो मुस्कुराहट, प्रसन्नता, मित्रता, स्नेह, पसंद या स्वीकार्यता आदि का सबसे अधिक शक्तिशाली संकेत होता है। तो ये हम लोग चेहरे से विभिन्न प्रकार के एक्सप्रेशंस जो होते हैं वो देते हैं। यहाँ पे कुछ और हम लोग देख लेते हैं, जैसे कि अमौखिक जो Sampreshan होता है उसमें क्या-क्या आता है। तो बातचीत के तरीके से जैसे कि हम रुक जाते हैं तो समझ में आता है कि आ, हम किस तरीके से आगे क्या बोलना है, नहीं बोलना है, या फिर हम किस शब्द पे ज़्यादा बल दे रहे हैं, तो ये आता है। हम कैसे खड़े हैं या आगे की तरफ झुक के, या फिर हम एकदम स्ट्रेट खड़े हैं तो जैसे होता है कि एकदम घमंड से हैं। ऐसे हमारे जो बॉडी अपीयरेंस है किस प्रकार से हम एक्सप्रेस कर रहे हैं अपने आप को वो है। सिर की क्रियाएं जैसे कि सिर को हिलाना, हाँ में ना में, इस तरीके से। हाथ की क्रियाएं, हाथ हिलाना, इस तरीके से जो कुछ आ, <clears throat> अपनी जो कुछ क्रियाएं होती हैं शारीरिक, आँखों का होता है, चेहरे की अभिव्यक्ति होती है, शारीरिक संपर्क जैसे कि हम हाथ मिलाते हैं, गले मिलते हैं, या फिर निकटता का होता है कि जैसे किसी जगह पे अतिक्रमण, या ये बोलें कि आ, हम ऐसा दिखाते हैं एक्सप्रेशन से कि नहीं ये जगह हमारी है, आप क्या कर रहे हैं यहाँ पे, तो इस तरीके से। फिर वहीं पे कुछ ध्वनियाँ होती हैं जैसे हंसने का हो सकता है, या फिर और अलग तरीके की आवाज़ें हम जो निकालते हैं तो उसका अलग-अलग Meaning निकलता है। तो ये कुछ जो भाव भंगिमा है या ये बोले कि हमारी बॉडी लैंग्वेज जो है वो अमौखिक संचार के उदाहरण के रूप में यहाँ पे आप लोगों को दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि Sampreshan किस तरीके से होता है। अभी तक तो हम लोग Sampreshan के प्रकार में देख रहे थे। Sampreshan किस प्रकार से होता है, तो ये अधोमुखी अर्थात टॉप टू डाउन communication होता है, मीन्स ऊपर से नीचे की तरफ। अधोमुखी का मतलब यही होता है। तो यहाँ पे सूचना अथवा Sampreshan जो संगठन के उच्चतर स्तर से निम्न स्तर की तरफ होता है उसे अधोमुखी Sampreshan कहते हैं। तो जस्ट ये टर्म्स आप लोगों को पता होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे आप लोगों को इमेज दिख रहा है कि एक सीईओ जो है वो एक मैनेजर से बातचीत करता है, फिर मैनेजर जो है वो जो सुपरवाइज़र होता है उससे बातचीत करता है, और जो सुपरवाइज़र है अर्थात पर्यवेक्षक है वो अपने नीचे के कर्मचारियों से बातचीत करते हैं। तो ये जो होता है ये टॉप टू डाउन Sampreshan या फिर अधोमुखी कहलाता है। हम लोग इसको आप लोगों को भी पता है, इसलिए जस्ट एक डिस्कस करेंगे। इसके जस्ट अपोजिट होता है ऊर्ध्वगामी अर्थात बॉटम अप Sampreshan. तो इसमें क्या होता है, ऊर्ध्वगामी Sampreshan का अभिप्राय संगठन में सूचना के निम्न स्तर से उच्च स्तर के कर्मचारियों की ओर प्रभावित होने से सॉरी प्रवाहित होने से है। तो इसमें क्या होता है कि जो अधीनस्थ होते हैं वो अपने सुपरवाइजर को इंफॉर्मेशन देते हैं, जो सुपरवाइजर है वो मैनेजर को देगा और मैनेजर जो है वो सीईओ को देगा। तो इस तरीके से जो है आप लोगों को यहाँ पे ऊर्ध्वगामी जो Sampreshan होता है वो दिख रहा है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे चक्र श्रृंखला होता है। चक्र श्रृंखला में क्या होता है, तो इस प्रतिमान में ऊपर के नेताओं को अपने सभी कर्मचारियों से अंतःक्रिया करने की प्रत्यक्ष सुलभता रहती है। Sampreshan का यह प्रतिमान समय की बचत करता है और प्रत्यक्ष पुनर्निवेशन प्राप्त करने में सहायक होता है। पुनर्निवेशन का मतलब होता है फीडबैक। तो तुरंत हम जैसे कि बातचीत करते हैं तो तुरंत हमको फीडबैक भी मिल जाता है। लेकिन Sampreshan के इस प्रकार के प्रतिमान में कर्मचारी एक दूसरे के साथ प्रत्यक्ष अंतःक्रिया नहीं कर सकते हैं। तो जैसा कि यहाँ पे चक्र श्रृंखला का मतलब ही है एक चक्र की तरह आप लोग मान लीजिए, और इसका एक सेंटर पॉइंट है। ये सेंटर पॉइंट में जो पर्सन है वो सबसे कम्युनिकेट कर सकता है, सबसे बातचीत करेगा। यहाँ पे जितने भी लोग हैं वो सबसे बातचीत करेगा, लेकिन ये लोग आपस में बातचीत नहीं कर पाते हैं। इनका एक दूसरे से कोई अंतःक्रिया या फिर इंटरेक्शन नहीं होता है। तो ये चक्र श्रृंखला की एक अपनी विशेषता है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे ग्रेप वाइन Sampreshan या ग्रेप वाइन communication. ये आप लोगों को आ, पता होगा, अगर नहीं भी पता है या थोड़ा कंफ्यूजन होता है तो इसको हम लोग समझेंगे कि ग्रेप वाइन Sampreshan क्या होता है। ग्रेप वाइन Sampreshan एक प्रकार का Sampreshan है जो यादृच्छिक रूप से घटित होता है, अर्थात एक संगठन में एक संस्तुत रचना का अनुपालन नहीं करता है। ग्रेप वाइन का मतलब है, ग्रेप का मतलब होता है अंगूर। तो जैसे अंगूर के गुच्छे आप लोगों को दिखते हैं, जस्ट इसका Meaning वही है, उसमें लोग किस तरीके से communication, अगर एक अंगूर के गुच्छे को आप लोग ले लीजिए और उसी को मान लीजिए कि उसकी जो ये हर एक दाना जो है अंगूर का वो एक एक पर्सन है, तो वो आपस में एक यादृच्छिक का मतलब कि एट रैंडम तरीके से लोग एक दूसरे से कम्युनिकेट कर रहे हैं। यह एक प्रकार का अनौपचारिक Sampreshan होता है। जैसे कि अगर हम ग्रुप में 20-25 लोग हैं, कोई किसी से बातचीत कर रहा है, कोई किसी से बातचीत कर रहा है, ऐसे लोग एक दूसरे से एक्सचेंज कर करके और बातचीत कर रहे हैं, इसी को हम ग्रेप वाइन Sampreshan कहते हैं। जैसे कि आप लोग अगर देखेंगे कि 10-15 दोस्त एक साथ अगर मिल लें तो जो बातचीत करने का माहौल आप लोगों को देखने को मिलेगा कि कोई कुछ भी बोल रहा है, एक दूसरे से कम्युनिकेट किए जा रहे हैं, कौन किससे क्या बोल रहा है, तो ये जो रूप हमें देखने को मिलता है वो ग्रेप वाइन Sampreshan होता है। इस प्रकार ग्रेप वाइन Sampreshan को संगठन के एक अनौपचारिक और अनाधिकारिक Sampreshan तंत्र के रूप में व्याख्यात किया जा सकता है। तो ये एक अनौपचारिक होता है, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया है कि अगर 10-15 दोस्त मिलके आपस में गॉसिप कर रहे हैं तो ये एक ग्रेप वाइन Sampreshan का बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है, जो कि आप लोग सिर्फ उसी को याद रखेंगे तो ग्रेप वाइन Sampreshan आप लोगों को ईजिली याद रहेगा। संगठन से जुड़े मुद्दे के संदर्भ में इस प्रकार की अंतःक्रिया भोजन या चाय अवकाश के दौरान अनाधिकारिक रूप से घटित हो सकती है। अब जैसे मान लीजिए कि आप लोग कहीं काम करते हो तो वहाँ पे जो टी टाइम ब्रेक होता है वहाँ पे सारे जो भी कलीग होते हैं या फिर जो भी फ्रेंड्स हैं वो सारे मिलके जो बातचीत करते हैं तो उसे हम ग्रेप वाइन Sampreshan कहेंगे। या अनौपचारिक रूप से टीम निर्माण और अंतर्वैयक्तिक संबंधों को उन्नत करने में सहायक होता है, क्योंकि इससे हम एक दूसरे की फीलिंग्स को समझते हैं, एक दूसरे की भावनाओं की कद्र करते हैं और उससे फिर क्या गुंजाइश है सुधार की उसको भी हम सोच सकते हैं। सूचना के विनिमय की सहायता से कर्मचारी अपने सहकर्मियों के साथ समान मंच प्राप्त करने में समर्थ हो पाते हैं। अब जैसे इसको अगर हम बोलें कि हम अपने टीचिंग वे में कैसे कनेक्ट करके देखेंगे तो ये होता है कि एक टीचर्स की एक खासियत होनी चाहिए कि कोई भी जो टीचर है वो प्रत्येक बच्चे से एक ये कहें कि इस तरीके से व्यवहार करे कि प्रत्येक बच्चे की फीलिंग की वो कद्र करे, समझे। जैसे कि कोई बच्चे होते हैं क्लास में बहुत अच्छे होते हैं पढ़ने में, कुछ बच्चे होते हैं जो उनको उतने अच्छे से उतनी क्विकली नहीं समझ में आता है। तो जो बच्चे उतने अच्छे नहीं हैं पढ़ने में या एवरेज हैं, उनकी बातों को समझते हुए कि आखिर में उनको दिक्कत कहाँ हो रही है और उनको भी सही से समझाना। तो जब हम सामने वाले को समझेंगे तभी सही से उसको समझा सकते हैं। इसके लिए जो ग्रेप वाइन Sampreshan होता है वो बहुत ज़्यादा कारगर सिद्ध होता है। इस प्रकार ग्रेप वाइन Sampreshan को एक अनाधिकारिक और द्रुतगामी वार्तालाप कहा जा सकता है, जो प्रायः समान श्रेणी अथवा परिस्थिति के सदस्यों के मध्य घटित होता है।
उन विभिन्न प्रकारों तथा तरीकों के बारे में अब चर्चा करेंगे जिसमें ग्रेप वाइन Sampreshan घटित होता है। तो आखिर में ग्रेप वाइन Sampreshan किन किन तरीकों से हो सकता है, इसके अब ये कह सकते हैं कि ग्रेप वाइन Sampreshan के प्रकार क्या है, types of grape vine communication. तो ये एकल गुण श्रृंखला पहली इसकी जो विशेषता है, एक एक प्रकार ये भी है। जैसा कि हम लोग पहले ही डिस्कस कर चुके हैं कि ग्रेप वाइन Sampreshan जो है वो प्रायः दो समान स्तर के कर्मचारियों के बीच घटित होता है। तो जब जैसे कि हम फ्रेंड सर्कल में हैं तो सभी फ्रेंड्स हैं एक दूसरे के साथ, तो इसमें ये घटित होता है। या फिर जहाँ पे हम जॉब करते हैं या वर्किंग जो एटमॉस्फेयर है वहाँ पे जो कलीग होते हैं, हमारे सहकर्मी होते हैं, उनमें ये घटित होता है। तो एकल गुण श्रृंखला में संदेश तब तक एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक भेजा जाता है जब तक कि सूचना सभी संबंधित लोगों तक नहीं पहुंच जाती है। यह सहकर्मियों के बीच प्रयुक्त एक साधारण और सरल Sampreshan का तरीका है। यह सूचनाओं के शीघ्र और कुशलतापूर्वक साझा करने का एक आदर्श Sampreshan तरीका होता है। तो जैसा आप लोग देख सकते हैं कि ए से बी को गया, बी से सी को कम्युनिकेट हुआ, सी डी को, डी ई को। तो जिस अगर मान लेते हैं कि ये पांच दोस्त हैं तो ये एक इन्फॉर्मेशन जो है ये पांचों तक पहुंचनी चाहिए, लेकिन ये वन बाई वन करके जा रही है, तो इसलिए इसे एकल गुण श्रृंखला कहेंगे। वहीं पे गुच्छन श्रृंखला होता है। तो ये गुच्छन श्रृंखला क्या होता है, इस प्रकार के ग्रेप वाइन Sampreshan में एक प्रेषक अथवा व्यक्ति अथवा कर्मचारी सूचना को कुछ लोगों में प्रसारित करता है जो बदले में चयनित लोगों तक इसे बढ़ा देता है। तो जैसे ए है, इसने दो लोगों को सेलेक्ट किया कि एक बी को बताया, एक सी को बताया। अब बी जो है इसने तीन लोगों को बताया, डी ई एफ को बताया। वहीं पे सी जो है ये भी तीन लोगों को बताया, जी एच और आई को बताया। तो इसको जो है वो गुच्छन श्रृंखला कहते हैं। ओके, पार्श्विक या फिर क्षैतिज Sampreshan क्या होता है? Sampreshan का प्रतिमान जो किसी संगठन में अनुक्रम या समान स्तर पर घटित होता है, यहाँ सामान नहीं है, समान है, आप लोग ध्यान दीजिएगा, उसे पार्श्विक Sampreshan कहते हैं। अर्थात एक सेम लेवल पे अगर Sampreshan हो रहा है तो हम उसे पार्श्विक या क्षैतिज Sampreshan कहते हैं। जैसे दो मित्रों, समान स्तर के दो प्रबंधकों अथवा क्षैतिज रूप से समतुल्य संगठन के सदस्यों के बीच Sampreshan होता है। जो Sampreshan का यह प्रतिमान कार्य में समन्वय, समस्या समाधान, टीम निर्माण, सूचनाओं का साझा करने और मित्रों और सहकर्मियों में संघर्षों को सुलझाने में सहायक होता है।
ओके, नेक्स्ट जो है वो है विकर्ण Sampreshan. इस प्रतिमान में Sampreshan एक प्रबंधक और अन्य कार्य समूह के कर्मचारियों के बीच घटित होता है। तो यहाँ पे मान लेते हैं कि एक प्रबंधक है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये हायरार्की आप लोगों को दिख रही है कि एक सीईओ है, यहाँ पे तीन प्रबंधक हैं और ये बाकी लोग कार्य समूह से हैं। तो एक प्रबंधक जो है वो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि किसी जो कार्य समूह का पर्सन है उससे कम्युनिकेट कर रहा है, तो इसे विकर्ण Sampreshan. विकर्ण का मतलब क्या होता है, जैसे एक लंबवत रेखा है, एक क्षैतिज रेखा है, ये जो लाइन होती है अर्थात यहाँ का जो पर्सन है वो यहाँ के पर्सन से अगर कम्युनिकेट कर रहा है तो इसी को हम विकर्ण Sampreshan कहेंगे। इस प्रकार के अंतःक्रिया प्रशिक्षण अनुखंड में घटित हो सकता है जब एक प्रशिक्षण प्रबंधक सभी कार्य समूहों से उनके द्वारा किए जा रहे आ, या करने के तरीकों जिससे वे अपने कार्य का निष्पादन करते हैं के लिए अंतःक्रिया करता है। तो अगर आप जैसे हम मान लेते हैं कि किसी टीचर की बात कर लेते हैं तो कोई ऐसा टीचर होता है जो कि अलग अलग कक्षाओं में जाके पढ़ाता है। तो अलग अलग मान लेते हैं कि कोई सब्जेक्ट है जो पढ़ाता है और वो वहाँ पे उसको किसी दूसरे सब्जेक्ट को पढ़ाने के लिए भेजा जा रहा है, या ये कहा जाए कि किसी ऐसी क्लास में भेज दिया जाए जहाँ उसके सब्जेक्ट से कुछ रिलेटेड है ही नहीं, और फिर भी अगर उसको communication कर, करना है तो ये एक तरीके से विकर्ण Sampreshan के अंतर्गत आएगा। या अगर हम इसको और अच्छे से एग्जाम्पल से समझें तो जैसे कि आप लोग देखेंगे कि अगर मान लेते हैं कि अगर कोई इलेक्ट्रिकल का पर्सन है और वो जाके मैकेनिकल के पर्सन से क्लासेस ले रहा है, या कोई ये आप सभी को पता है कि जो सभी सब्जेक्ट होते हैं वो एक दूसरे से को रिलेटेड होते हैं। तो अगर मान लेते हैं कि कोई इलेक्ट्रिकल का पर्सन है, इलेक्ट्रिकल का पर्सन है तो उसको इलेक्ट्रॉनिक्स की भी ज़रूरत पड़ेगी। तो वो इलेक्ट्रिकल का पर्सन अगर इलेक्ट्रॉनिक्स के पास आके अगर कुछ इन्फॉर्मेशन ले रहा है, communication कर रहा है, या फिर कोई इलेक्ट्रॉनिक्स का पर्सन इलेक्ट्रिकल के पर्सन के पास जाके communication कर रहा है, तो ये भी एक विकर्ण Sampreshan के अंतर्गत आएगा। या फिर ये कहें कि अगर कोई राजनीति विज्ञान का कोई अगर टीचर है और वो जाके कहीं पे अगर अर्थशास्त्र की कक्षा में कुछ राजनीति शास्त्र से रिलेटेड अगर कुछ टॉपिक शेयर कर रहा है तो ये भी एक विकर्ण Sampreshan के अंतर्गत आएगा।
ओके, प्रलाप श्रृंखला क्या होता है? तो जैसा कि हम लोग यहाँ पे इमेज देख रहे हैं कि एक जो होता है व्यक्ति वो केंद्र में होता है, जो दूसरों से सूचना को प्राप्त करने और साझा करने का काम करता है। तो ये क्या करेगा, ये व्यक्ति जो होता है वो दूसरे से सूचना प्राप्त करता है और दूसरों को सूचना साझा करता है। तो ये जो होता है वो प्रलाप श्रृंखला के अंतर्गत आता है। ओके, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं संभाव्यता श्रृंखला। तो ये इसको हम कहेंगे कि एक प्रोबेबिलिटी बेस्ड होता है। Sampreshan के इस प्रारूप में सूचना को यादृच्छिक रूप से साझा किया जाता है। वास्तव में प्राप्तकर्ता, जैसे कि इसने ये भेजने वाला सेंडर है, ये रिसीवर है, तो ये प्राप्तकर्ता जो होता है, जो सूचना को प्राप्त करता है, यह भी उसी सूचना को उसी तरह यादृच्छिक रूप से साझा करने के तरीके का अनुसरण करता है। तो जिस प्रकार से इसने मैसेज को रिसीव किया, इसी प्रकार से ये दूसरे को भी मैसेज सेंड करेगा। तो जैसे कि ये यहाँ पे इधर मैसेज सेंड कर रहा है, इधर मैसेज सेंड कर रहा है, इधर कर रहा है, तो जो मैसेज इसने यहाँ रिसीव किया वो विभिन्न लोगों में इस तरीके से मैसेज को सेंड करता है। तो ये संभाव्यता श्रृंखला के अंतर्गत आता है। ओके, यहाँ पे अब आप लोगों को ऑलरेडी हम लोग हालांकि डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन थोड़ा सा एक इमेज से समझ लेते हैं। तो एक प्रेषक होता है, एक यहाँ पे प्राप्तकर्ता अर्थात रिसीवर होता है, प्रेषक अर्थात सेंडर। तो एक भेजने वाला होता है, एक रिसीव करने वाला होता है। यहाँ पे सबसे पहले एनकोडिंग होती है अर्थात कूट संकेतन, अर्थात कुछ इन्फॉर्मेशन को हम भेज रहे हैं, उसके लिए कुछ मीडियम होता है, किसी माध्यम से हम भेज भेजते हैं। जैसे कि अगर हम लोग आमने सामने बातचीत कर रहे हैं तो जो भी हमारे सामने एटमॉस्फेयर है वह हमारे लिए एक माध्यम का काम करता है। जब ये आ, सामने वाले के पास जाता है तो पहले वो उसको डिकोड करता है कि आखिर में इसका मतलब क्या निकला है, और तब जाके उस मैसेज को रिसीव करता है। इसको बहुत ही अच्छे से अगर हम लोग ये समझें कि अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जिसको सिर्फ हिंदी पता है और कोई कोई ऐसा व्यक्ति है जिसे सिर्फ इंग्लिश पता है, तो इसने हिंदी में तो अपने मैसेजेस को भेजा, जो एनकोडिंग हुई या कूट संकेतन है वो हिंदी में है। मीडियम जो है मान लेते हैं आमने सामने बातचीत हो रही है, अब इसको ये डिकोड करेगा तो आखिर में इसका Meaning क्या निकलता है। अगर Meaning ये समझ पाया तो समझ पाया, नहीं समझ पाया क्योंकि उसे हिंदी नहीं पता है तो वो उसे डिकोड नहीं कर पाएगा और वो हो सकता है कि उसका कुछ अलग मतलब निकाल सकता है या अलग अर्थ निकाल सकता है। तो ये जो है एक प्रॉपर वे में हम बोलें कि मैसेज को किस तरीके से भेजते हैं और सामने वाला रिसीव करता है, इसमें एक समरूपता दिखाई देनी चाहिए कि जो हम मैसेज भेज रहे हैं वो सामने वाला उसी भाव के साथ उस मैसेज को रिसीव करें। अच्छा, इसमें कुछ हमारे डिस्टर्बेंस भी देखने को मिलते हैं, जैसे कि आ, कुछ ऐसा इन्वायरमेंट जिस पे हमारी आवाज़ क्लियर नहीं जा रही है तो प्रॉब्लम होता है, तो इस तरीके का कुछ कोलाहल भी हमें देखने को मिलता है। यहाँ पे इसने क्या मैसेज सेंड किया, इसने क्या रिसीव किया, उसका ये फीडबैक अर्थात पुनर्निवेशन अगेन प्रेषक को देता है। जैसे कि अगर ये हिंदी में कोई बोल रहा है कि आप कैसे हैं और जो ये पर्सन है इसको सिर्फ इंग्लिश पता है और उसको नहीं पता है कि आ, इसका Meaning क्या होगा, तो वो बोल सकता है कि sorry I am not understanding या कुछ भी इस तरीके की वर्ड बोलेगा, क्योंकि उसको ये नहीं पता है कि सामने वाला पर्सन उससे क्या बात कर रहा है। तो जो इसने रिस्पॉन्स किया इसी को पुनर्निवेशन कहते हैं। ओके, प्रभावी Sampreshan, इफेक्टिव जो communication होता है वो क्या होता है, इसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो प्रभावी Sampreshan के बारे में पढ़ने से पहले हमें प्रभावी Sampreshan में होने वाली रुकावटें आखिर में कौन-कौन सी आती हैं इसको समझ लेना चाहिए। अधिकतर यह होता है कि संदेश को तोड़ मोड़ कर प्रस्तुत किया जाता है। उदाहरण के लिए आ, कुछ लोग अपने मालिक को खुश करने के लिए तथ्यों को बदल देते हैं कि हम ऐसे नहीं ऐसे बोलेंगे तो वो ज़्यादा इम्प्रेस होंगे। यह भी होता है कि लोगों के अपने प्रत्यक्षीकरण चुनावी होते हैं, उनका देखना सुनना उनकी आवश्यकताओं, अभिप्रेरणा, अनुभव और वैयक्तिक विशेषता पर निर्भर करता है। ऐसा हम देखेंगे कि जैसे हम किसी से जब बात कर रहे हैं या आप सभी के साथ, हम सभी के साथ होता है, तो हम कितने ज़्यादा इफ़ेक्टिवली सामने वाले से बात कर सकते हैं, हम उसी तरीके से अपने जो माइंड में है वो पूरी की पूरी स्क्रिप्ट प्रोसेस कर लेते हैं कि हम इनको ऐसा बोलेंगे तो ये हमसे ज़्यादा इम्प्रेस हो जाएंगे। संदेश का कूटानुवाद करते समय लोग अपनी रुचियों और प्रत्याशाओं को प्रक्षेपित कर सकते हैं। तो जो उनका क्या इंटरेस्ट होता है उस तरीके से वो किस तरीके से अच्छा बना सकते हैं Sampreshan को, वो सामने वाले से वैसे कन्वर्सेशन करते हैं। लोगों में संदेश ग्रहण करने की सीमित क्षमता होती है। ऐसे में जब संदेश अधिक होते हैं तो सूचना का भार हो जाता है, अर्थात ज़्यादा लेंदी लगेगा, बोरिंग लगेगा, तब लोग सूचना का या तो चुनाव करते हैं या अनदेखा करते हैं या उसे भूल जाते हैं। साथ ही साथ जब हम भावुक होते हैं, जैसे उदास, क्रुद्ध या बहुत उत्तेजित, तब हम कुछ सूचनाओं को छोड़ देते हैं।
अंततः यह कहा जा सकता है कि शब्द जो होता है वो प्रत्येक व्यक्ति के लिए अलग-अलग अर्थ रखता है। भाषा का प्रयोग उम्र, लिंग तथा सांस्कृतिक पृष्ठभूमि से प्रभावित होता है। तो ये नेचुरल सी बात है कि हम किस संस्कृति में रहते हैं उसके अनुसार बात करते हैं, हमारी क्या, क्या एज ग्रुप में हम बात करते हैं उसके अनुसार बात करते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो उसको इफ़ेक्टिव करती हैं। अब हम लोग देखेंगे कि प्रभावी Sampreshan की विशेषताएं क्या-क्या होती हैं। तो सबसे पहली विशेषता निकल के आती है कि संदर्भ का समान ढांचा। संदेश भेजने वाला व ग्रहण करने वाला समान स्तर की समझ पर बातचीत करें। जैसा कि अभी हम मैंने एग्जाम्पल में बताया कि अगर किसी को हिंदी आती है तो अगर कोई सामने वाला सुनने वाला भी हिंदी का ही अगर पर्सन है तो वो हंड्रेड परसेंट एक दूसरे की जो क्या विचार हैं उसको ईजिली समझ लेंगे। जब कोई माँ अपने बच्चे से बात करती है तो वह बच्चे की शब्दावली का उपयोग करती है, जैसे शैतान बच्चे से झिड़कने का स्वर, अगर बीमार हो तो चिंता व्यक्त करने की शैली। लेकिन जब वह अपनी बहन से बात कर रही हो तो वह संदर्भ के अनुकूल कई अलग शब्दों, पदबंधों या शैली का प्रयोग करेगी। तो हमारा जो किससे हम बात कर रहे हैं वो हमारा सिमिलर होता है। जैसे हम बच्चे से बात करते हैं तो बच्चों की तरह बिहेव करके बात करते हैं, बड़ों से बात करते हैं तो बड़ों से आ, कैसे बातचीत करनी चाहिए वैसे करते हैं। समान रुचि होनी चाहिए, अर्थात हमारी जब आ, इंटरेस्ट सेम होता है, जैसे कि हम ये बोलेंगे कि किसी को कुकिंग में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है, खाना बहुत ही अच्छा बनाता है, तो अगर सामने वाला पर्सन भी ऐसा मिल जाए कि जो कि बहुत अच्छा खाना बनाता हो, फिर उनकी बातें जो होती हैं वो बहुत ज़्यादा रोचक हो जाएंगी। Sampreshan की विषय वस्तु भेजने वाले व ग्रहण करने वाले दोनों की पारस्परिक रुचि का होना जरूरी है। एक किसान के लिए शेयर बाजार की खबर में कोई रुचि नहीं हो सकती है, क्योंकि उसका संबंध तो बीजों की गुणवत्ता या मौसम के बदलने से खेती पर पड़ने वाले प्रभाव से है। तो जो शेयर मार्केट से जुड़ा हुआ पर्सन है वो शेयर मार्केट से ही जुड़े हुए पर्सन में इंटरेस्ट लेगा, तभी एक इफेक्टिव communication हमें दिखाई दे सकता है। या फिर एक किसान जो है वो उस व्यक्ति से ज़्यादा अच्छे से कम्युनिकेट करेगा जो कि बीजों के बारे में जानकारी रखता हो या फिर मौसम के बदलने से हमारी खेती पे क्या प्रभाव पड़ेगा उसके बारे में बात करें। समान भाषा, तो मौखिक Sampreshan की सबसे शक्तिशाली माध्यम जो है वो भाषा है। एक जैसी भाषा प्रभावी Sampreshan को निश्चित करती है, क्योंकि इससे शब्दों, पदबंधों, मुहावरों और लोकोक्तियों को गलत समझने की संभावना कम होती है, क्योंकि जो सामने वाला बोल रहा है वही हम भी जानते हैं और उसका Meaning भी वही निकालते हैं।
और समान वातावरण भी होना चाहिए। एक ही पृष्ठभूमि के लोग बिना किसी समस्या के संदेश समझ लेते हैं। इस प्रकार एक जैसी नागरिकता या फिर आर्थिक स्तर, संस्कृति, सामाजिक रुचि, आयु वर्ग एवं व्यवसाय इसके कुछ उदाहरण हैं। क्या आप एक जैसे मुद्दों की एक सूची बना सकते हैं? यहाँ पे कुछ होमवर्क भी दिया गया है कि क्या ऐसा हम कर सकते हैं। तो ऐसा हम देखेंगे कि किस प्रकार अपने ही धर्म स्तर व शहर के लोगों से बातचीत करना आसान हो जाता है। अगर हम देखेंगे कि जो एक सेम रिलीजन के लोग होते हैं वो उनके काफ़ी इफ़ेक्टिव communication होंगे, या फिर अगर एक शहर से जुड़े हुए हैं, अगर मान लेते हैं कि हम बात कर लेते हैं लखनऊ या इलाहाबाद की बात कर लेते हैं, तो अगर ये बातचीत करने में पता चल गया लखनऊ से आप हैं, अच्छा हम भी लखनऊ से हैं, फिर देखिए कितनी बातें निकल जाएंगी और बहुत सारी बातें हो जाती हैं। नीचे मौखिक Sampreshan को प्रभावी बनाने के लिए कुछ सुझाव भी दिए गए हैं, जैसे कि पढ़कर और सुनकर भाषा को सुधारना, बोलने के ढंग, शैली व उच्चारण पर कार्य करना, पहले सोचना और फिर बोलना। ये पहले सोच लेना कि हम जो बोल रहे हैं क्या वो सही है या नहीं है। ज़्यादा जल्दी व ज़ोर से ना बोलिए। तो जैसे कि होता है कभी-कभी हम बहुत जल्दी में होते हैं और जल्दी-जल्दी बोलते हैं, फिर जो एक इफ़ेक्टिव communication है वो नहीं देखने को मिलता है। दूसरी संस्कृति के अति संवेदनशील शब्दों, चिन्हों व संदर्भों को सीखना, क्योंकि जब अगर हम किसी दूसरी संस्कृति के पर्सन से बातचीत करेंगे तो वहाँ के जो बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव वर्ड होते हैं या सिंबल्स हैं उनकी रिस्पेक्ट हमें करना है, इसलिए हमें उनके बारे में भी जानकारी होनी चाहिए। यह प्रसार के साथ साथ बातचीत, लेखन अथवा आंगिक अभिनयों के द्वारा सूचनाओं की प्राप्ति में सहायक भी होता है। यह एक स्रोत होता है जो संगठनों में समस्याओं के समाधान और निर्णय की प्रक्रियाओं में सहायक होता है। यह कर्मचारियों के कार्य जिम्मेदारियों को नियोक्ताओं और संप्रेषित करने के साथ साथ उनसे पुनर्निवेशन प्राप्त करने में सहायक होता है। एक मिनट, ये जो है ये आप लोगों को Sampreshan की विशेषताएं हैं। तो यहाँ पे एक मिनट पहले हम लोग इसको डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे Sampreshan की विशेषताएं कौन-कौन सी हैं, वो स्लाइड जो है वो अप डाउन हो गया है। तो पहले हम लोग यहाँ से डिस्कस कर लेते हैं Sampreshan की विशेषताएं कौन सी हैं। यह प्रसार के साथ साथ बातचीत, लेखन अथवा आंगिक अभिनयों के द्वारा सूचनाओं की प्राप्ति में सहायक होता है। यह एक स्रोत होता है जो संगठनों में समस्याओं के समाधान और निर्णयन की प्रक्रियाओं में सहायक होता है। यह कर्मचारियों के कार्य जिम्मेदारियों और को नियोक्ताओं को संप्रेषित करने के साथ साथ उन्हें उनसे पुनर्निवेशन अर्थात फीडबैक प्राप्त करने में सहायक होता है। यह एक प्रक्रिया है जिसकी सहायता से कर्मचारियों के संदेहों और शिकायतों को दूर किया जा सकता है। इस प्रकार अप्रत्यक्ष रूप से यह कर्मचारियों की अभिप्रेरणा और प्रतिबद्धता को उन्नत बनाता है। अब यहाँ पे हम लोग कुछ और विशेषताएं देख लेते हैं। यह प्रसार के साथ साथ बातचीत, लेखन और आंगिक अभिनयों के द्वारा सूचनाओं की प्राप्ति करने में सहायक होता है। यह एक स्रोत होता है जो संगठनों में समस्याओं के समाधान और निर्णयन की प्रक्रियाओं में सहायक होता है। यह कर्मचारियों की कार्य जिम्मेदारियों को नियोक्ताओं को संप्रेषित करने के साथ साथ उनकी पुनर्निवेशन प्राप्त करने में अर्थात फीडबैक प्राप्त करने में सहायक होता है। यह एक प्रोसेस है जिसकी सहायता से कर्मचारियों को संदेहों और शिकायतों को दूर किया जा सकता है। इस प्रकार प्रत्यक्ष रूप से कर्मचारियों की अभिप्रेरणा और प्रतिबद्धता को उन्नत बनाता है। Sampreshan एक प्रक्रिया है जिसकी सहायता से कर्मचारियों की अभिवृद्धि और व्यवहार में को जो है वो परिवर्तित किया जा सकता है अर्थात इम्प्रूव किया जा सकता है। उदाहरण के लिए एक व्यक्ति को पूर्ण सूचित है कि वह निश्चित रूप से असूचित व्यक्ति की तुलना में बेहतर निष्पादन करेगा। एक मिनट, मुझे यहाँ पे थोड़ा सा डाउट ये है कि हाँ, यहाँ पे ये जो स्लाइड है वो रिपीट हो गई है, तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा थोड़ा, चूँकि थर्टी थर्टी पेजेस के स्लाइड बनते हैं तो समटाइम्स, हालांकि मैंने इसको पूरा क्रॉस चेक किया था लेकिन यहाँ पे एक ही स्लाइड जो है वो दो बार आ गई है, तो इसको आप लोग करेक्शन कर लीजिएगा। ये पेज जो है ऑलरेडी हम लोग इनकी विशेषताओं में डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं कि यह एक तंत्र है जो संगठन के कर्मचारियों के समाजीकरण, नेटवर्किंग और बेहतर टीम प्रबंधन को उन्नत बनाता है। यह कर्मचारियों के नियंत्रण तंत्र के रूप में कार्य करता है। यह संगठन के कर्मचारियों के व्यवहार में नियंत्रण में भी सहायक होता है। यह संगठनों के समूहों और मंडलियों के मध्य के संघर्षों के में भी सहायक होता है। तो जब अगर संघर्ष होता है या कुछ कंट्रोवर्सी हो जाती है, विचार नहीं मैच करते हैं, तो वहाँ पे communication का होना बहुत ज़रूरी होता है। बोलते हैं ना, बहुत ही सिंपल तरीके से कहते हैं कि हर जो प्रॉब्लम्स है उसका सिर्फ एक ही सलूशन होता है, वो होता है बातचीत करना। हम अपने मन में कुछ रख के, सामने वाला अपने मन में कुछ रख के, फिर आ, हम अपने तरीके से उसको सोचते रहेंगे किसी भी चीज़ को लेके, या जो सामने वाला है वो अपने तरीके से सोचता रहेगा। वहीं पे अगर सिंपली दोनों बैठ के और बातचीत कर लें तो जो भी समस्या होती है उसका समाधान निकल जाता है कि हमारे विचार मैच कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, अगर नहीं कर रहे हैं तो कहाँ पे नहीं कर रहे हैं। तो ये जो होता है communication जो होता है वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। यह कर्मचारियों के कार्य निष्पादन और कार्य जिम्मेदारियों को निष्पादित करने में भी सहायक होता है। यह संगठन के मंडलियों के सदस्यों के मध्य सहयोग को सुगम बनाता है।
Sampreshan के अवरोध क्या हैं? तो कुछ कुछ ऐसे होते हैं जो हमें अवरोध भी दिखते हैं, डिस्टर्बेंसेस दिखते हैं, वो कौन कौन से होते हैं? तो यद्यपि कि किसी संगठन में Sampreshan की प्रक्रिया और प्रतिमान सुपरिभाषित और सुसंगठित होते हैं कि हमें इसी तरीके से communication करना है, फिर भी कुछ दूरियों, बाधाओं और अवरोधों के कारण Sampreshan में गलतफहमी और असफलता की संभावनाएं होती हैं। ये बाधाएं कई प्रकार की हो सकती हैं, जिसमें भौतिक और मनोवैज्ञानिक अवरोध भी शामिल होते हैं। तो यहाँ पे आप लोग पहली जो देख सकते हैं भौतिक बाधाएं कौन-कौन सी होती हैं, तो पहला दूरी है। कोई भी Sampreshan जो किसी हाल या विशिष्ट स्थान में घटित हो रही है, जहाँ कोई व्यक्ति जो है वो भौतिक रूप से उपस्थित रहते हैं, तो तब तक प्रभावशाली नहीं हो सकती जब तक कि प्रेषक और प्राप्तकर्ता के मध्य लंबी दूरी न हो। अब ये है कि एक प्री डिफाइंड डिस्टेंस होना चाहिए जहाँ से हमें क्लियर आवाज़ जो है वो सुनाई दे। यद्यपि आजकल डिजिटल टकन सॉरी तकनीकी में प्रगति के कारण प्रेषक और प्राप्तकर्ता के बीच कितनी भी दूरी होने के बावजूद कई ऑनलाइन बैठकें हो रही हैं। कोलाहल जो होता है अर्थात शोर शराबा जो होता है, हमें बहुत सारे नॉइजेज सुनने को मिलते हैं। तो ये आधिकारिक कोलाहल जो हाँ गाड़ी के और माइक्रोफोन की ध्वनि जो होती है वो प्रेषक और प्राप्तकर्ता के बीच में जो अंतःक्रिया हो रही है उसको डिस्टर्ब कर सकती है। तकनीकी की बात करें तो लाउड स्पीकर की अनुपस्थिति में माइक्रोफोन और जान उद्बोधन तंत्र एक भौतिक अवरोध का अवरोध ही है, ध्यान रखिएगा, हो सकता है। जब किसी के सा आमने सामने की बैठक में बड़ी संख्या में सदस्यों को संप्रेषित करना हो तो समटाइम्स ऐसा आप लोग देखेंगे कि साउंड बहुत ऐसे अजीब सा अनप्लीजेंट सा साउंड आता है जो लगता है कानों को चुभ रहा है, क्लियर आवाज़ नहीं आती है। तो ये तकनीकी कुछ प्रॉब्लम्स आती हैं जिसकी वजह से ऐसा हो जाता है। जबकि इंटरनेट सुविधा का अभाव तथा अन्य तकनीकें स्वाभाविक Sampreshan के प्रभाव को बाधित कर देता है। तो इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है जो कोविड में हम लोग ऑनलाइन क्लासेस जो होती थी, कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू जो होती थी, तो उसमें आप लोग देखेंगे कितनी ज़्यादा नेटवर्क इश्यूज होते थे, बहुत लोगों की आवाज़ क्लियर नहीं आती थी, ईको होता था, तो बहुत सारी प्रॉब्लम इस तरह की देखने को मिलती है जो कि तकनीकी के अंतर्गत में आता है। संगठनात्मक जलवायु आयाम, तो समूह के सदस्यों के अंतर्वैयक्तिक संबंध एक महत्वपूर्ण संगठनात्मक जलवायु आयाम जो प्रभावशाली Sampreshan की प्रक्रिया को प्रभावित कर सकता है। प्रतिकूल संबंध संगठनों में गलतफहमी और गलत निर्णयों को जन्म दे सकती है।
विभिन्न समय क्षेत्र, प्रेषक और प्राप्तकर्ता के समय क्षेत्र में भिन्नता भी प्रभावशाली Sampreshan के समक्ष अवरोध उत्पन्न कर सकता है। समय विभाजन Sampreshan की प्रक्रिया में समन्वय के अभाव का कारण हो सकती है। ये कैसे हो सकता है? जैसे कि अगर हम मान लेते हैं कि जिस समय पे हमको communication करना है और सामने वाला उस समय पे उपस्थित न हो तो फिर ये प्रॉब्लम हो जाती है। मनोवैज्ञानिक बाधाएं कुछ होती हैं, उसको हम लोग देख लेते हैं। तो कई बार मनोवै कई बार व्यक्ति के संवेग और मानसिक क्षमताएं Sampreshan के लिए अवरोध का काम करती हैं। मनोवैज्ञानिक बाधाएं जो होती हैं वो भय की अभिव्यक्ति, दुश्चिंता, अनम सॉरी अन्य मनस्कता, अर्थात मतलब कि और जो मन में और डिस्टर्बेंसेस जो उठते हैं या अभिरुचि का अभाव, उत्तेजना अथवा कई अन्य संबंधित तरह की विशेषताओं के रूप में घटित होती है। पूर्वकल्पित विचार की संकल्पनाएं, ये भी एक स्थिति होती है। इसमें क्या होता है कि जैसे हमने पहले से ही अपने मन में एक धारणा बना ली है कि ये ऐसे ही है, फिर कोई अगर उससे हट के कोई बात कर रहा है तो हमें वो बात नहीं पसंद आएगी, ना ही समझ में आएगी। प्रभावी Sampreshan तब घटित नहीं होगा यदि प्रेषक पहले से संकल्पना कर ले कि प्राप्तकर्ता सूचना को समझता है। तो जैसे कि अगर कभी सपोज ये आप लोगों के साथ ऐसा हो कि कोई लेक्चर चल रहा है और पहले ही आप लोगों को लगता है कि इस बारे में तो हमें पता है, तो फिर हमको उसको ज़्यादा ध्यान से सुनने की ज़रूरत नहीं है, तो वहाँ पे भी हम देखेंगे तो एक ये बाधा का काम करता है। और उनसे कोई भी पुनर्निवेशन नहीं प्राप्त करना चाहता है कि अब बहुत हो गया, इस टॉपिक के बारे में हम जानते हैं, आपको ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है, तो वो ध्यान से सुनना नहीं चाहेगा। इसी प्रकार व्यक्तिगत अनुभव अथवा पूर्वकल्पित विचार जो होता है प्रेषक अथवा प्राप्तकर्ता को आलोचनात्मक बना देते हैं और प्रभावी Sampreshan में असफलता का कारण बनते हैं। सांवेगिक अवस्था, ये भी एक जो होता है प्रभावी Sampreshan में बाधक होती है। व्यक्तियों को सांवेगिक सांवेगिक सॉरी सांवेगिक अवस्था Sampreshan में एक अवरोध के रूप में कार्य कर सकती है। यदि प्रेषक संदेश भेजते समय क्रोध अथवा आक्रामक अवस्था में हो तब यह प्राप्तकर्ता के संदेश की व्याख्या के तरीके को प्रभावित करेगा। तो अगर मान लेते हैं कि हमें बहुत जोर की गुस्सा आ गया है तो फिर हम उस तरीके से बात नहीं कर पाते हैं जिस तरीके से हमें एक नॉर्मल तरीके से बात करनी चाहिए थी। अभिवृत्तियाँ और मूल्य, तो हमारा जो क्या एटीट्यूड है, हमारा अपना खुद का जो सोचने का तरीका होता है वो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है और हमारे क्या मूल्य हैं, हमारी क्या वैल्यूज हैं। तो अभिवृत्ति का अभिप्राय होता है एक पूर्व अधिगमित प्रवृत्ति से, अर्थात पहले से हम जो एक धारणा बना के रखते हैं और समय के साथ यह स्व अनुभवों, विश्वासों और मूल्यों के परिणाम स्वरूप व्यक्ति के अंदर विकसित होता रहता है।
किसी विषय से जुड़ा एक प्रबल विश्वास के कारण कि जैसे कि अगर हम बोलते हैं कि ईश्वर में विश्वास है या इस धर्म में हमें विश्वास है या किसी कर्मकांड में हमें विश्वास है, तो हमको विश्वास है तो है, सामने वाला कुछ भी बोलेगा हमें कोई असर नहीं होगा। तो किसी विषय से जुड़ा एक प्रबल विश्वास के कारण सकारात्मक अभिवृत्ति जन्म ले सकती है और प्रेषक अथवा प्राप्तकर्ता सूचनाओं के प्रति संवेदनशील तरीके से प्रतिक्रिया कर सकता है। इसके अलावा व्यक्ति किस इसके विरुद्ध या पक्ष में कोई बात सुनने या बोलने के लिए तैयार हो ही नहीं सकता है। नकारात्मक आत्म छवि का भय। कई बार व्यक्तियों में नकारात्मक छवि के भय से वे स्पष्टता या पारदर्शिता से सूचना को अभिव्यक्त नहीं कर पाते हैं। अर्थात उनके अंदर एक डर होता है कि पता नहीं मैं सही से बोल पाऊंगा, नहीं बोल पाऊंगा, इसमें डरने की क्या बात है, ठीक है, हमको जितना समझ में आता है हम अपने तरीके से तो बोल सकते हैं ना। लेकिन ये जो होता है एक अपनी खुद की ऐसी इमेज बना लेना कि अरे नहीं ये हमसे नहीं होगा, या गलत या अधूरी सूचना के प्रसारण को जन्म दे सकता है। कमज़ोर सुनने की क्षमता, तो ये भी एक फिजिकल इसमें आएगा, या ये बोलें कि एक और एक Sampreshan का जो अवरोध का हमें तरीका देखने को मिलता है वो ये होता है कि यदि प्राप्तकर्ता अधीर है या चयनात्मक रूप से सुनने के लिए प्रवृत्त है तब भी पूरी सूचना उसके द्वारा प्राप्त नहीं हो पाती है। अन्य बाधाओं में अगर हम बात करें तो भाषा शास्त्रीय बाधाएं हैं, जैसे कि उचित भाषा के द्वारा Sampreshan न कर पाने की क्षमता अनुभवों और मौखिक या लिखित रूप से विचारों की अभिव्यक्ति की अयोग्यता का जन्म देती है। इसके अलावा यदि सूचना के प्रसारण की भाषा के प्रेषक को जानकारी नहीं है तब भी सूचना प्राप्तकर्ताओं को स्पष्ट नहीं होगी। तो अगर भाषा शास्त्रीय बाधाओं की सबसे अच्छे एग्जाम्पल को अगर हम लोग लें तो आप लोग ये समझ सकते हैं कि सपोज जो आईएएस लेवल पे या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में जो डिस्क्रिप्टिव एग्ज़ाम होता है तो एक ही प्रश्न का, जैसे कि समाज क्या है, एक प्रश्न है कि समाज क्या है, इसके बारे में लिखना है, तो विभिन्न जो विद्यार्थी होते हैं वो अलग-अलग तरीके से उसका आंसर लिखते हैं। तो जो कॉपी चेक करने वाला है उसको प्रॉपर उतनी चीज़ें पता है, जो लिखने वाला है वो उसी तरीके से मीनिंगफुल मैसेजेस वहाँ तक दे पा रहा है कि आखिर में समाज क्या है, उसको उसमें कितने ज़्यादा कंटेंट जो है वो विश्वसनीय हैं, ये कहें इंफॉर्मेटिव हैं, उससे हम कितना ज़्यादा इंफॉर्मेशन ले पा रहे हैं, सही सोसाइटी की परिभाषा हम दे पा रहे हैं। तो ये जो होता है यही डिसाइड कर पाता है कि किसको किसी प्रश्न पे कितने नंबर मिलेंगे। तो ये भाषा शास्त्रीय बाधाओं के अंतर्गत आता है कि अगर हमको सही से भाषा का ज्ञान नहीं हो तो हम सही से किसी भी प्रश्न का उत्तर भी नहीं लिख पाएंगे। सांस्कृतिक बाधाएं जो हैं वो कंपनियों का सार्वभौमिकरण और अधिग्रहण ने विभिन्न देश के कर्मचारियों को साथ-साथ काम करने के लिए प्रेरित किया है। प्रत्येक देश की अपनी अद्वितीय संस्कृति और संस्कृति की भिन्नता भी प्रभावी Sampreshan में अवरोध को जन्म देती है। तो अब यहाँ पे हम जैसे देखें कि यहाँ से बहुत सारे इंडियंस होते हैं, वो अमेरिका या फिर यूरोप चले जाते हैं, तो वहाँ पे हम सही से वहाँ के कल्चर्स को जानते नहीं हैं, फिर अपने आप को भी सही से नहीं रख पाते हैं, सामने वाले से सही से कम्युनिकेट नहीं हो पाते हैं। तो इस तरीके से सांस्कृतिक बाधाएं जो होती हैं वो हमें दिखाई देती हैं। सामाजिक कारक भी कुछ होते हैं, तो लोगों की सामाजिक परिस्थितियों में भिन्नता भी प्रभावी Sampreshan में अवरोध उत्पन्न करती है। कर्मचारियों का पदानुक्रम, परिस्थिति और पद भी सहज सूचना के प्रभाव में बाधा पैदा करते हैं। ऊपर कुछ अवरोधों की चर्चा की गई है जो सहज Sampreshan के प्रभाव में उत्पन्न करते हैं। यद्यपि कई रणनीतियां हैं जो इन अवरोधों को दूर करने में सहायता कर सकती हैं। तो दोस्तों ये आज communication से जुड़ा हुआ लेक्चर था। उम्मीद है कि आप लोगों को काफ़ी कुछ जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं वो क्लियर हुए होंगे। इसमें कुछ और भी टॉपिक हैं, क्योंकि लेक्चर बहुत लेंदी हो जाता तो उसको हम लोग एक और लेक्चर में डिस्कस कर लेंगे, जैसे कि क्लासरूम communication है वो कैसे होता है और मास मीडिया और सोसाइटी जो है, तो इसके बारे में हम लोग एक अलग से लेक्चर में डिस्कस कर लेंगे, क्योंकि अगर सारे टॉपिक को हम लोग एक साथ लेके चलते तो बहुत ही ज़्यादा लंबा और लेंदी हो जाएगा लेक्चर। तो उम्मीद है कि आप लोगों को लेक्चर पसंद आया होगा। यदि मेरे पढ़ाने का तरीका, मेरे लेक्चर्स आप लोगों को पसंद आते हैं तो आप लोग लाइक ज़रूर किया करिए, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताया करिए। और आज तो आप लोग ज़रूर इस लेक्चर पे कमेंट ज़रूर करिएगा, क्योंकि मैं पेपर वन का ये किसी यूनिट को मैंने आज डिस्कस किया है, तो आप लोगों को कैसा लगा लेक्चर ये आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा। धन्यवाद।